जोबट विधान सभा उप्चिनाओं का समर आज समापत हो गया है 38 अक्टुम्बर थी और मद्दान की समापती हो गई है सुवेश 7 बजे मद्दान शुरू वाता और साम 6 बजे तक कुल 53.30% मद्दाताओं ने अपने मतादिकार का प्रयोग किया है कुल 2,45,000 से जादा मद्दाता थे जिन में से 1,40,63 मद्दाताओं ने अपने मतादिकार का प्रयोग किया है दल्चस बात यह कि महिलाएं भी यहां मद्दान में पीछे नहीं रही है लगभग बराबरी पर यह मद्दान हुआ है तो यह जो रेकार्ड है यह जोबट विधानसवा का सबसे अधिक मद्दान का रेकार्ड है अभी तक 52 फीजदी मद्दान का सबसे अधिक मद्दान का रेकार्ड जोबट विधानसवा का रहा है लेकिन ये 53.30 को पार कर गया है और हमारे जो सुत्र हैं वो बता रहे हैं कि अंतिम आकड़ा जब आएगा तो ये थोड़ा सा प्लस माइनस हो सकता है यानि कि हो सकता है 53.10 रह जाए या फिर 54 फिजदी तक पहुच जाए लेकिन करीब करीब यही आकड़ा रहने वाला है सुबह साथ बजे से मद्दान शुरूगा था और सुलोचना रावत ने काना काकड़ जो कि उनका पैतरिक गाओं है वहां पर अपना मद डाला और जीत के दावे किये महेश पटेल का यहाँ पर वोट नहीं था लेकिन महेश पटेल ने लगातार बूतों का दोरा किया और जीत का दावा किया अब यह जो बड़ा हुआ मद्दान प्रतीशत है जो कि पिछली बार के मुकाबले करीब सवा फिजदी जादा बड़ा है वो किस तरब जाएगा क्या यह सत्ता के विरोध में निकल कर लोग आये हैं वोट किया है या सत्ता की नीतियों के समर्धन में आकर वोट किया है इसको लेकर कयास और अटकलों का दोर है कॉंग्रेस के तमाम नेता यह दावा कर रहा हैं कि वो इस चुनाओं को जीत रहे हैं ऐसे ही दावे बीजेपी की नेताओं के ओर से भी किये जा रहे हैं लेकिन हकिकत यह है कि अभी जल्दबाजी होगी किसी भी नतीजे पर पहुचना या किसी भी अनुमान पर पहुचना क्योंकि जो ग्राउंड रिपोर्ट्स हैं वो कल सुबर तक ही सामने आप आएंगी तो आज जो सबसे महतपुर्ण बात यह रहे ही कि कि किसी भी बूठ से EVM खराब होने की कोई सुचना नहीं मिली किसी भी बूठ पर किसी तरीके के सुचना अभी तक साम साड़े शेवे तक नहीं है तो कुल मिलाकर सांतेपूर ढंग से जोबट विधायान सवा का उच्चनाव संपन हो गया है अब दो तारीक को दो नोवंबर को नतीजों का इंतजार है सुबह आण वजे से गिंति शुरू हो जाएगी और करेबन नो साड़े नो वजे के आसपास रुझान आने चालू हो जाएंगे और ग्यारा बस्ते बस्ते तरह हो जाएगा कि जोबट का विधायक कौन होगा तो उस दिन हम आपको लगाता लाइव बताएंगे जो काउंटिंग प्ले से वहाँ जो मीडिया सेंटर बना हुआ है वहीं से सीवी लाइव की टीम आपको पल पल की अपडेट देगी लाइव खबर हम बताते रहेंगे बताते रहेंगे कौन आगे है कौन पीछे है सब कुछ बताएंगे अगर आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो तुरन सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाएं ताकि जब भी लाइव चालू होगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा फिराल आज इतना ही बने रही है सिविल लाइव के साथ